बहुत से मेरे सेलर दोस्तों को ऑनलाइन Amazon की सेलर फ़ीस से रिलेटेड बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं। कईयों को अच्छे से नहीं समझ आ पाता कि कौन कौन सी फ़ीस होती है, कितने टाइप की फ़ीस होती है जो Amazon चार्ज करता है जब आप सेल करते हैं Amazon पे। अगर आप सेलर बनना चाहते हैं तो क्या कोई चार्जेस लगते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, एंड कब आपके चार्जेस लगने शुरू होते हैं, इन सब चीज़ों से रिलेटेड आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। काफ़ी कुछ कवर करने वाले हैं आपके चार्जेस एंड इन सब चीज़ों से रिलेटेड, सेलर फ़ीस से रिलेटेड Amazon की, ये सारे डाउट्स आपके इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना ज़रूर। इसी के साथ हम वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम शिवम है एंड आप देख रहे हैं eCommerce Guide India, जहाँ पे मैं ई कॉमर्स से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। तो आप चाहे तो इस चैनल को subscribe कर सकते हैं और ऐसी ई कॉमर्स रिलेटेड वीडियोज़ लेने के लिए रेगुलरली। तो सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे एंड इस चीज़ को अच्छे से समझते हैं पूरा Amazon की वेबसाइट पर जाके। ऑलराइट, तो हम आ चुके हैं Amazon के सेलर पेज पे, जहाँ पर आपको फ़ीस स्ट्रक्चर में अच्छे से समझाने वाला हूँ विद डिटेल, ताकि आपको एक तरीके से कंफर्म हो जाए कि हाँ यही यही फ़ीस लगती है एंड ये कब लगती है, कैसे लगती है, ये सारी चीज़ें इसमें सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि आपको Amazon सेलर बनने के लिए आपका सवाल होगा कि आ, कोई भी फ़ीस देनी पड़ती है या कोई भी चार्जेस देने पड़ते हैं Amazon को। अगर आप एज अ सेलर रजिस्टर करते हो तो उसका कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप सेलर बन सकते हो Amazon पर कभी भी। एंड आपको सिंपली यहाँ पर क्या करना है, आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है लिंक, मैंने Amazon का दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करेंगे, आपको एज अ सेलर आपको रजिस्टर करना है। उसमें बेसिकली अपने email, password and phone number ये वगैरह सारी चीज़ें जो जो मांगेगा डिटेल, जिसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है आ, कैसे Amazon पे seller account बनाते हैं। बट बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, जैसे कि आप फेसबुक या किसी का भी अकाउंट बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बनाना है आपको। एंड आपको सिंपली क्या करना है, जीएसटी अगर आपके पास नहीं है अभी या फिर प्रिपरेशन में जैसे भी है, तो आपको उसको स्किप करने का भी ऑप्शन आता है कि आप बाद में अपलोड कर सकते हैं जीएसटी। आप सिंपल अपना Amazon पे अकाउंट बना सकते हैं। तो आपको सिंपली यही करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर आप जाएँ एंड अपना आज ही seller account क्रिएट कीजिए, ताकि जो जो फैसिलिटीज़ है, आपको कभी कस्टमर के कॉन्टैक्ट करना है, कस्टमर केयर को, या फिर किसी से भी आपको बात करनी है, कोई डाउट्स है, क्वेरीज है आपकी, तो मैं तो डेफिनेटली हेल्प करूँगा ही। साथ में आप Amazon कॉन्टैक्ट सपोर्ट का भी हेल्प ले सकते हो। तो एज अ सेलर रजिस्टर करना आपका बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो जल्दी से जाए एंड लिंक पे क्लिक करके आप एज अ सेलर रजिस्टर करें अपने आप को। एंड बात रही फ़ीस की, किस किस तरीके की फ़ीस चार्ज होती है, तो ये फ़ीस जो मैं बताऊंगा सारी जितनी भी बताने वाला हूँ, ये आपकी जो चार्ज होंगी वो तभी चार्ज होंगी जब आपकी कोई सेल्स होगी, मोस्टली उसी केस में चार्ज होगी। कुछ एक्सेप्शन है जो कि मैं आपको बता दूंगा इस वीडियो में, बट मोस्टली तभी चार्ज होगा जब आपका कोई सेल होगा, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना। चलिए सबसे पहली फ़ीस के बारे में हम बात कर लेते हैं, जिसका नाम है रेफरल फ़ीस। तो रेफरल फ़ीस बेसिकली कितनी लगती है, कुछ परसेंटेज अमाउंट होता है, डिपेंड करता है आपकी कौन सी कैटेगरी है, किस कैटेगरी में आप अपने प्रोडक्ट्स को बेच रहे हो Amazon पे, तो उस चीज़ पे ये डिपेंड करता है। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हैं, इस चीज़ का भी मैं आपको लिंक दे दूंगा लास्ट में कि ये कहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें। सो यहाँ पर आपको रेफरल फ़ीस दिख जाएगी बेस्ड ऑन कैटेगरी। तो रेफरल फ़ीस आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे कि आप अपना बेबी टॉय या फिर बेबी प्रोडक्ट्स, टॉयज़, एजुकेशन में आप दे रहे हैं तो आपको इस तरीके से आपको फ़ीस लगने वाली है। जैसे कि मैं बलून या सॉफ्ट टॉयज़ में करता हूँ तो मेरे को 11% फ़ीस लगेगी। This is my referral fees जो मुझे पे करनी पड़ेगी Amazon को। तो जब भी कोई सेल होगी, सेल अमाउंट में जो भी अमाउंट होगा सेलिंग प्राइस का, उसमें से जो मैं फ़ीस बताने वाला हूँ वो वो डिडक्ट होके आपको पे आउट मिलता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको ये फ़ीस ये वाली कटेगी जो मैंने रेफरल वाली आपको बताई। एक और एग्जांपल के साथ देख लेते हैं। जैसे मान लो इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको केबल्स, इलेक्ट्रॉनिक पीसी वायर के केस में 20% आपका चार्जेस कटेंगे जो कि Amazon आपसे लेगा as a referral fee, right. तो इस तरीके से आपके सारी कैटेगरी आपको आ जाएगी समझ। अगर फिर भी नहीं आती तो आप कमेंट सेक्शन में कभी भी पूछ सकते हैं। एंड यहाँ पर आप देखेंगे कि कैसे कैलकुलेट हो रहा है, तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पर बता रहा है कि टोटल रेफरल फ़ीस कितनी होती है, आइटम का प्राइस क्या है और उसकी कितनी परसेंटेज रेफरल फ़ीस जो यहाँ पर ऑलरेडी मेंशनड है ऊपर की तरफ अमाउंट उससे निकालेंगे सेलिंग प्राइस के ऊपर, राइट। सो आई होप आपको ये वाला रेफरल फ़ीस वाला कंसेप्ट समझ आ गया होगा। अब सेकंड तरीके की जो फ़ीस है उसको हम बोलते हैं क्लोजिंग फ़ीस। ये भी प्राइस के बेस पे है। इसमें भी आपको तीनों कैटेगरी में यहाँ पर मिल जाएगा कौन सी कैटेगरी में कितना लगेगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे सेल्फ शिप के केस में। तो यहाँ पर Amazon पे क्या होता है, आपको तीन तरीके के यहाँ पर मेथड मिलते हैं। एक तो होता है सेल्फ शिप, एक ईजी शिप, एक F B A. Self ship होता है जब आप कोई भी कस्टमर आई मीन कोई भी डिलीवरी लॉजिस्टिक्स कंपनी का सपोर्ट नहीं लेते हो uh, जो Amazon की तरफ से प्रोवाइड होती है। आप खुद के कोई लाइक जो ऑनलाइन थर्ड पार्टी वेंडर्स होते हैं, थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक पार्टनर्स होते हैं, उनकी आप हेल्प लेते हो। जैसे कि <coughs> आप डायरेक्टली चले गए एक्सप्रेस बीज और डिलीवरी और ई कॉम एक्सप्रेस, इन सब के पास, वो सेल्फ शिप में आ जाता है। एंड आप कोई शिपिंग एग्रीगेटर के थ्रू कराते हैं जैसे कि शिप रॉकेट वगैरह, तो भी वो सेल्फ शिप की कैटेगरी में आ जाता है। अगर आप चाहे ये सब चीज़ें समझना चाहते हैं तो आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं, मैं इनके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। सो यहाँ पर आपको सेल्फ शिप वही चीज़ होती है। अब सेल्फ शिप में कितना लगता है चार्ज, अगर आपके सेलिंग प्राइस जो आइटम का प्राइस है वो ज़ीरो से टू फिफ्टी रुपीज़ है तो आपको सेवन रुपीज़ फिक्स प्राइस देना पड़ेगा रेफरल फ़ीस के एडिशन में। एंड टू फिफ्टी वन से फाइव हंड्रेड है तो ट्वेंटी रुपीज़, ऐसे ही फाइव हंड्रेड से वन थाउजेंड पे थर्टी सिक्स एंड वन थाउजेंड से ऊपर है तो सिक्सटी फाइव रुपीज़। ये आपकी फिक्स क्लोजिंग फ़ी लगनी ही लगनी है, रेफरल के साथ साथ आपको ये भी देनी पड़ेगी। ईजी शिप मतलब होता है कि Amazon, जैसे आपको बिल्कुल Amazon से ऑर्डर आते हैं, आपको पैक करके रखना है अपना order and company courier partner आएगा Amazon की तरफ से, ईजी शिप की तरफ से, और वो आपका पिकअप करके ले जाएगा। तो उस केस में आपको इस तरीके की क्लोजिंग फ़ीस लगेगी। अब ईजी शिप जो है वो भी एक कोरियर लॉजिस्टिक कंपनी है जो Amazon की है बेसिकली, इसलिए उसको ईजी शिप बोला जाता है। जैसे फ्लिपकार्ट के पास ई कार्ट है, वैसे ही यहाँ पर ईजी शिप है Amazon के पास।
सो, यहाँ पर स्टैंडर्ड जो इजी शिप के प्राइस होते हैं जो जनरली नए सेलर्स को मिलते हैं वो थ्री रुपीज़ सिक्स रुपीज़ इस तरीके से इस तरीके के स्लैब्स आपका बटे हुए हैं यहाँ पे। And easy ship prime only के ये ये चार्जेस हैं, ये ये क्लोजिंग फ़ीस है जो आपको लगेंगी यहाँ पे। एंड अब देख लेते हैं हम एफ बी ए का। एफ बी ए बेसिकली होता है फुलफिलमेंट फुलफिलमेंट बाय Amazon या फिर फुलफिल्ड बाय Amazon. सो ये क्या होता है, जब भी आप Amazon का आपका नियर बाय कोई भी स्टोर होता है, सेंटर होता है, तो उस पर आप अपने प्रोडक्ट्स को भेज देते हो। सो, इसमें क्या होता है, ये Amazon फुलफिल करता है प्रोडक्ट्स की सेल को <coughs> बेसिकली ऑर्डर्स को। सो, यहाँ पर जो भी ऑर्डर आएगा तो Amazon के पास आपका स्टॉक होगा, आप वो आप बेसिकली आपके बिहाफ पे पैक करेगा एंड वो भेज देगा आपके कस्टमर तक एंड सक्सेसफुली डिलीवर कर देगा पैक करके। तो एफ बी ए के लिए ये क्लोजिंग फ़ीस लगती है। सो, यहाँ पर आपके स्लैब्स दिए हुए हैं एंड कौन सी किसी कैटेगरी में ये ये चीज़ें हैं। सो कैटेगरीज विद एक्सेप्शन वाले जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, स्टार, डबल स्टार और ये वाले सारे जितने भी है वो आपको यहाँ पर कैटेगरीज पे क्लिक करके आपको दिख जाएंगे कौन कौन सी कैटेगरीज है। तो वहाँ पर आप समझ सकते हैं कि कितने कितने चार्जेस लगेंगे, बट इतना कॉम्प्लिकेशन में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप ओवरऑल मान लीजिए कि कितने चार्जेस लगेंगे, आपको आपको अंदाज़ा समझ आ जाएगा। एक्यूरेटली इतना जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप नए सेलर हो तो इन सब चीज़ों में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी आपको मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप इस लिंक को पूरे को चेकआउट कर सकते हैं यहाँ पे जाके। एंड ये कैलकुलेशन दिखाई है कि क्लोजिंग फ़ीस की कैलकुलेशन कैसे होती है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर समझ आ जाएंगी अगर आप पॉज करके देखेंगे स्क्रीन को। तो तीसरी तरीके की जो फ़ीस होती है वो होती है वेट हैंडलिंग फ़ीस। ये आपको एफ बी ए और इजी शिप के उसमें देनी पड़ेगी। अगर आप सेल्फ शिप करते हो तो आपको नहीं देनी पड़ेगी। तो बेसिकली ये शिपिंग फ़ीस होती है जो कि आप चार्जेबल होती है ये चीज़। डिपेंड करता है कितने वेट और कितने डायमेंशन है आपके प्रोडक्ट के ऑर्डर के, तो उन चीज़ों पे डिपेंड करता है। अब ये जो फ़ीस कैलकुलेट की जाती है इसके पीछे कई सारे फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि लोकल, रीजनल या नेशनल लेवल पे आप भेज रहे हैं तो वो चीज़ हो जाती है। साथ में प्रोडक्ट पे आपके कितने डायमेंशन है, उसका क्या वेट है, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं इसमें। तो आपको साइज़ गाइडलाइंस यहाँ पर मिल जाएंगी, अगर आप चाहें तो पॉज करके आप पढ़ सकते हैं इस चीज़ को। एंड यहाँ पर आपको शिपिंग चार्जेस भी मिल जाएंगे जो ईजी शिप के हैं कि अप टू 500 ग्राम्स अगर आप लोकली सेंड कर रहे हैं तो 44, 53 एंड 74 रुपीज़ इस तरीके से है रीजनल एंड नेशनल लेवल पे। एंड जैसे जैसे आप वेट बढ़ाते रहेंगे वैसे वैसे आपका जो भी स्लैब रेट है वो लगता रहेगा। एंड यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि अगर आपका 18 केजी से ऊपर है किसी भी प्रोडक्ट का वेट तो फिर आपको इजी शिप की फैसिलिटी नहीं मिलेगी। उसके लिए आपको सेल्फ शिप ही करना पड़ेगा, खुद से शिपिंग करनी पड़ेगी, फिर चाहे आप जैसे भी करवाएं। तो ये चीज़ हो जाती है। तो जो हैवी आइटम बेचते हैं जैसे कि बैटरीज़ वगैरह या कुछ ऐसा, तो उन चीज़ों उन लोगों को ध्यान रखना है यहाँ पे।
एंड यहाँ पर आपको एफ बी ए अगर करवा रहे हो फुलफिलमेंट बाय Amazon, तो उनके हैंडलिंग चार्जेस कुछ इस तरीके से हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये थोड़े से रीजनेबल पड़ जाते हैं, जैसे कि आप आपको समझ आ रहा होगा यहाँ पर देख के। एंड इसकी कैलकुलेशन अगर आपको देखनी है तो आपको यहाँ दिख सकती है। बाय द वे ये इन सब चीज़ों पे जीएसटी भी लगता है, वो एडिशनल होता है। अगर आपको जीएसटी की कैलकुलेशन पूरी समझने की मार्केट प्लेस फ़ीस पे जो जीएसटी लगता है वो कितना लगता है एंड वो क्या आपको वापस मिल जाता है जब आप क्लेम करेंगे, तो वो सारी चीज़ें सीखने के लिए मैं आई बटन में वीडियो डाल दूंगा। तो वो वहाँ पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, तो वहाँ जाके आप देख सकते हैं, आपको समझ आ जाएगा सारी जीएसटी के कैलकुलेशन बहुत ईजी वे में। एंड बाकी होती है यहाँ पर हमारी अदर fees जो कि आपको लगती है अगर आप एफ बी ए यानी कि फुलफिलमेंट बाय Amazon से करा रहे हो तभी लगती है। So basically pick and pack fee लगती है जो कि इस तरीके से कुछ होती है थर्टी नाइन ट्वेंटी सिक्स रुपीज़। ये उन्हीं को लगती है जो एफ बी की फैसिलिटी ले रहे हैं एंड वो एफ बी आपके बिहाफ पे पिक करेगा, बेसिकली Amazon आपके बिहाफ पे पिक करेगा, पैक करेगा, ये सारी चीज़ें करेगा, उसकी फ़ीस चार्ज करता है। एंड एफ बी ए वालों के पे बेसिकली आपने एफ बी ए सेंटर पे स्टोर कर रहे हो तो उसकी कॉस्ट भी लगती है thirty three rupees पर क्यूबिक फुट के हिसाब से पर मंथ ही आपके चार्जेस लगते हैं स्टोरेज के, जब तक आपके प्रोडक्ट्स रखे हुए हैं वहाँ पे। एंड अगर आपको वहाँ से हटवाना है तो वो भी एफ बी ए वालों के लिए ये फ़ीस है। अगर आप कोई भी बेसिकली अपने प्रोडक्ट्स जो आपके सोल्ड नहीं हो पाए, सेल नहीं हो पाए, आप हटवाना चाहते हो, वापस अपने पास लाना चाहते हो, तो उसके लिए इस तरीके के कुछ चार्जेस आपके लगते हैं। उसकी कैलकुलेशन भी आपको यहाँ पर आराम से दिख जाएगी। तो सिंपली मैं यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पर चार तरीके की फ़ीस होती है, बेसिकली तीन तरीके की ही होती है ब्रॉडली अगर देखा जाए तो। चौथी वाली तो वो होगी जो एफ बी ए के लिए होती है। अगर आप एफ बी ए के थ्रू कर रहे हैं, फुलफिलमेंट बाय Amazon अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो आपको चार तरीके की फ़ीस यहाँ पर लगने वाली है। तो जो भी आपकी सेलिंग प्राइस होती है, मान लो पाँच सौ रुपये का प्रोडक्ट है, उसमें से आपके सौ रुपये मान लो इन चीज़ों के चार्जेस कट गए हैं, सौ रुपये प्लस जीएसटी यानी कि वन वन एट रुपीज़, एक सौ अठारह रुपये, क्योंकि अठारह परसेंट जी एस टी लगता है जनरली मार्केट प्लेस फ़ीस पे, तो उतने डिडक्ट होके जो भी बचेगा आपका थ्री हंड्रेड समथिंग जो बैलेंस होता है वो आपके बैंक सेटलमेंट में आ जाता है। तो मैं अंदाज़ा आपको ये बता रहा हूँ, दिस इज़ एन एग्जांपल जो भी मैंने अमाउंट एंड फिगर्स लिए है। सो, इस तरीके से आपका ये Amazon का फ़ीस वाला सिस्टम वर्क करता है। एंड आई होप आपको सेलर फ़ीस से रिलेटेड और भी कंफ्यूजन जो थे वो क्लियर हो गए होंगे। एंड Amazon के ऊपर मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है जिसमें काफ़ी कुछ मैंने और भी सिखाया हुआ है Amazon के ऊपर, तो आप चाहे तो उस प्लेलिस्ट को भी चेकआउट कर सकते हैं मेरे चैनल पर जाके, या फिर मैं आई बटन में भी उसको डाल दूँगा। तो आई होप आपको Amazon का सेलर फ़ीस स्ट्रक्चर समझ आ गया होगा अभी तक। एंड अगर आपको समझ आ गया है, अगर आप अभी तक सेलर नहीं बने हो तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, आपको लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप सेलर बनो जल्दी से, आज ही Amazon पे seller as a seller register हो जाओ, क्योंकि बहुत कुछ आपके लिए वेट कर रहे हैं यहाँ पर। मनी मेकिंग अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है, आप अपने ई कॉमर्स ब्रांड अपना बना सकते हैं Amazon पे।
तो देर किस बात की है, जल्दी से डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके अपना seller account आज ही क्रिएट कीजिए। एंड इसी से रिलेटेड और भी मैंने वीडियोस काफ़ी सारी प्लेलिस्ट बना रखी है अपने चैनल पे, तो आप वहाँ पर भी देख सकते हैं, डेफिनेटली विजिट कर सकते हैं, आप काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा आपको वहाँ पे। एंड इस वीडियो को अगर आपको पसंद आई है, इन्फॉर्मेटिव लगी है, वैल्यूएबल लगी है, तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही ई कॉमर्स से रिलेटेड वीडियोज़ रेगुलरली लेने के लिए। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम ख़त्म करते हैं एंड मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। Till then take care and bye.